चलिए गाइस, तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 105। ऑलरेडी हमने सॉल्व किया हुआ आपके लिए, आपको एक पूरी कहानी के तौर पे बना के फटाफट से प्रूफ कर देते हैं। क्वेश्चन बहुत बढ़िया है। जब आपने क्वेश्चन नंबर 103 देखा तो उसके अंदर हमारे को अलॉटमेंट पे Premium था, 104 में एप्लीकेशन अलॉटमेंट दोनों में ही हमें Premium मिला। अब जो 105 आप क्वेश्चन कर रहे हो उसमें एप्लीकेशन अलॉटमेंट फर्स्ट कॉल तीनों पे ही Premium मिलेगा। So let's enjoy that thing also. तो क्वेश्चन नंबर 105 में हमें ये बताया गया कि 10 रुपए का एक शेयर है और 3 रुपए का Premium है, जिसमें एप्लीकेशन 6 रुपए की है with 1 rupee Premium, allotment 3 rupees है विद 1 रुपी Premium, और बोलता है बैलेंस ऑन फर्स्ट कॉल। आप नोटिस करो एप्लीकेशन पे भी 1 रुपए का Premium है, अलॉटमेंट पे भी 1 रुपए का Premium है, और क्वेश्चन में हमें मेंशन है टोटल 3 रुपए का Premium. सो ये जो 1 रुपए बच गया Premium का, it has to be on your first call. तो आइए अब इस पर हम आगे बात करते हैं। तो क्वेश्चन में हमें दिया है 1,60,000 हमारे पास जो है वो शेयर्स हैं एज अ कंपनी, और पब्लिक ने अप्लाई करा 1,80,000 शेयर्स के लिए। सो आप देख सकते हैं पहली एंट्री हमने करी 1,80,000 इंटू छह, दस लाख अस्सी हजार, क्योंकि एप्लीकेशन हमारे पास जो आई वो आई 1,80,000 शेयर्स की। एज अ कंपनी सिंस 1,60,000 शेयर्स ही हमारे पास हैं, तो इसलिए 1,60,000 से हमने 1,60,000 इंटू छह शेयर एप्लीकेशन इंटू पांच शेयर कैपिटल इंटू एक सिक्योरिटी Premium किया। अब एक साठ हमारे पास एप्लीकेशन है, पब्लिक ने एक अस्सी के लिए अप्लाई कर दिया, तो ये ओवर सब्सक्रिप्शन हो गया। तो अब कंपनी इसको कैसे सॉल्व कर रही है, कैसे इसको you know इससे पार पा रही है। तो कंपनी ने बोला 10,000 शेयर हम रिजेक्ट कर रहे हैं, तो 10,000 जो रिजेक्ट कर रहे हैं उसकी एंट्री हो गई शेयर एप्लीकेशन टू बैंक दस हजार इंटू छह। एक अस्सी की एप्लीकेशन आई थी, 10 रिजेक्ट हो गए, तो कितने बचे एक सत्तर। तो अब आप बताइए एक सत्तर पे कंपनी प्रोराटा लगा रही है, आपके पास कितने शेयर हैं एक साठ, कितने एक्स्ट्रा 10, वो कहां पर एडजस्ट हो जाएंगे अलॉटमेंट। ठीक है जी, यहां तक क्लियर सबको। एक अस्सी पहली एंट्री, आपके पास एक शेयर, एक साठ शेयर है दूसरी एंट्री, 10 रिजेक्ट कर दिए तीसरी एंट्री, एक अस्सी में से 10 रिजेक्ट कर दिए बचे एक सत्तर, एक साठ आपके पास शेयर है तो एक सत्तर पे आपने जब प्रोराटा लगाया तो एक्स्ट्रा 10,000 share that needs to be adjusted towards allotment. I hope यहां तक सबको क्लियर। आइए अब बात कर लेते हैं अलॉटमेंट की एंट्री की। सो 3 रुपए की अलॉटमेंट है, एक साठ इंटू तीन, एक साठ इंटू दो एंड एक साठ इंटू एक। तो एप्लीकेशन और अलॉटमेंट की ट्रांसफर तक की एंट्री एक बार आप सभी लोग चेक कर लें, फिर आगे बढ़ते हैं हम। चलिए बेटा अब बात कर लेते हैं आगे की एंट्री की। बैंक टू और अदर शेयर अलॉटमेंट की आपने एंट्री देख ली, शेयर अलॉटमेंट चार अस्सी टू शेयर कैपिटल तीन बीस एंड टू सिक्योरिटी Premium एक साठ। सो एक साठ इंटू तीन, एक साठ इंटू दो एंड एक साठ इंटू एक। अब आपकी फेवरेट एंट्री पर आते हैं, बैंक टू शेयर अलॉटमेंट। बेटा आने कितने थे? सर 480। ऑलरेडी कितने एडजस्ट हो गए? सर 60। अब प्रो राटा लगाना है मेरे बच्चों, आप बताइए प्रो राटा कब लगाते हैं? जब दो कंडीशन फुलफिल हो। पहली कंडीशन प्रो राटा लिखा हो, लिखा है क्वेश्चन में? Yes sir. दूसरी कंडीशन किसी ने अलॉटमेंट पे डिफॉल्ट किया हो, देखो किसी ने अलॉटमेंट पे डिफॉल्ट किया है, हाँ सर आदित्य ने डिफॉल्ट करा है, बिल्कुल, तो आप प्रो राटा लगाएंगे। कैसे? हमें क्वेश्चन में दिया एक सत्तर पे प्रो राटा लगाना है, आपके पास कितने क्वेश्चन है, रादर कितने शेयर्स है? एक साठ, और जिसने अलॉटमेंट पे डिफॉल्ट करा उसके कितने शेयर है? बत्तीस सौ। एक सत्तर अपॉन एक साठ इंटू बत्तीस सौ कितना आ गया बेटा? Thirty four hundred. अब राजे थर्टी फोर हंड्रेड शेयर्स के लिए उसने अप्लाई किया है, अगर चौंतीस सौ शेयर के लिए अप्लाई करा है, छह के हिसाब से दिए बीस चार सौ, शेयर मिले बत्तीस सौ, छह के हिसाब से उन्नीस दो सौ के, एडवांस आ गया बारह सौ। बारी आई अलॉटमेंट की, मैंने बोला आदित्य भाई आपके बत्तीस सौ शेयर है, तीन रुपए के अलॉटमेंट है, नाइन्टी सिक्स हंड्रेड दे दो। कहता है जी बारह सौ तो मैंने पहले दिए हुए, मैंने बोला एट्टी फोर हंड्रेड दे दो। कहता है अलॉटमेंट हम दे नहीं रहे। आप बताइए इन भाई साहब के अलॉटमेंट ना देने से जो आपको नुकसान है एज अ कंपनी वो एट्टी फोर हंड्रेड का है कि ninety six? Sir eighty four, eighty four hundred यहां से माइनस करेंगे, that's pro rata. अब चलते हैं जी शेयर फर्स्ट कॉल की एंट्री पर। आ, सर इसमें तो लिखा है बैलेंस ऑन फर्स्ट कॉल, कैसे निकालें वो अमाउंट? ऐसे दस का शेयर है, तीन रुपए का Premium तेरह, छह की एप्लीकेशन निकली सात रुपए बचे, तीन के अलॉटमेंट निकली चार रुपए बचे, इस चार रुपए में एक रुपए Premium भी है। सर वो कैसे पता चला? क्वेश्चन में बोला था तीन का Premium है, यस। एप्लीकेशन पे कितने का Premium आया? एक, अलॉटमेंट पे एक, टोटल दो, तो अभी भी एक रुपए का Premium बचा हुआ है जो बाय इंप्लीकेशन फर्स्ट कॉल पर आएगा। सो शेयर फर्स्ट कॉल एक साठ इंटू चार, एक साठ इंटू तीन, शेयर कैपिटल एंड Premium एक साठ इंटू एक। अगली एंट्री आपने बनाई bank to share first call, आने कितने थे सर? छह चालीस। अब आदित्य जिसके बत्तीस सौ शेयर है वो चार रुपए के हिसाब से आपको फर्स्ट कॉल नहीं दे रहे, तो आपकी जो रिसीविंग है वो है छह लाख सत्ताईस हजार दो सौ। अब मेरे बच्चों हमने इस बंदे को आदित्य के शेयर्स को फोरफिट करना है। बत्तीस सौ शेयर्स हैं तो बत्तीस सौ इंटू दस बत्तीस हजार। अलॉटमेंट पे कितने पैसे नहीं दिए sir? Eighty four hundred share allotment. First call पे कितने पैसे नहीं दिए सर? बत्तीस सौ इंटू चार, that is बारह आठ सौ फर्स्ट कॉल। अब मेरे बच्चों आप नोटिस करना, यहाँ पर भी Premium क्रेडिट लिया है, यहाँ पर भी Premium क्रेडिट लिया है, यहाँ पर भी Premium क्रेडिट लिया है, इसका मतलब है ये लायबिलिटी है इसलिए क्रेडिट ले रहे हो आप। अब अगर मेरे को Premium मिला ही नहीं है तो क्या लायबिलिटी बनती है? नो सर। तो लायबिलिटी अगर मैं कम करूंगा तो वो डेबिट हो जाएगी, यस सर। अब बेटा अलॉटमेंट दिया आदित्य ने? नो। अलॉटमेंट पे एक रुपए का Premium था। फर्स्ट कॉल दिए? नो। फर्स्ट कॉल पे एक रुपए का Premium था, तो ये जो दो रुपए है ये Premium हमें नहीं मिला है आदित्य से, सो डेबिट कर दिया सिक्योरिटी Premium बत्तीस सौ इंटू दो। मिला नहीं Premium इसलिए डेबिट कर दिया, लायबिलिटी हमारी है ही नहीं फिर वो।
अब ये टोटल करा, ये माइनस करा, जो बैलेंस आ रहा है वो आ रहा है सत्रह दो सौ, जिसको हम बोल रहे हैं शेयर फोरफिटेड जो क्रेडिट में आ रहा है। बेटा मैंने हमेशा आपको बोला है वेरीफाई करना है। क्रेडिट फोरफिटेड में वो अमाउंट आता है जो कंपनी को डिफॉल्टर से रिसीव हुआ हो एक्सक्लूडिंग Premium. क्रेडिट फोरफिटेड में वो अमाउंट आता है जो कंपनी को डिफॉल्टर से मिला हो एक्सक्लूडिंग Premium. सो डिफॉल्टर कौन है? आदित्य। कितने शेयर से? चौंतीस सौ के लिए अप्लाई किया था। कितने पैसे दिए थे सर? बीस चार सौ। इस बीस चार सौ जो कि छह रुपए के एप्लीकेशन के हिसाब से आए हैं, इस छह रुपए में एप्लीकेशन भी है और रादर Premium भी है एप्लीकेशन पर। हाँ सर है। कितने का? एक रुपए। बेटा टोटल कितने मिले हैं? बीस चार सौ। एक का Premium है, बत्तीस सौ शेयर जो अलॉटेड है वो देखो, बत्तीस सौ इंटू एक, बत्तीस सौ यहाँ से माइनस कर दो, आपके पास जो बचा वो सत्रह हजार दो सौ। क्रेडिट फोरफिटेड में वो अमाउंट आता है जो कंपनी को डिफॉल्टर से रिसीव हुआ हो, बीस चार सौ, एक्सक्लूडिंग Premium. अगर उसमें कोई Premium है तो माइनस कर दो। एप्लीकेशन पे एक रुपए का Premium है, बत्तीस सौ उसके शेयर है वो माइनस कर दो। ठीक है बेटा, अब बात करते हैं री इश्यू की। कहता है आधे शेयर फोर्टी थ्री थाउजेंड में बेच दिए, तो बैंक अकाउंट डेबिट फोर्टी थ्री, बत्तीस सौ के आधे कितने होते हैं सर? सोलह सौ। दस रुपए के हिसाब से कितने का माल हुआ सर? सोलह हजार। सोलह हजार का शेयर तुम फोर्टी थ्री में बेच रहे हो तो सत्ताईस हजार का गेन हो गया, इसको बोलेंगे सिक्योरिटी Premium. ठीक मेरा बच्चा? सर आप तो कहते थे डेबिट फोरफिटेड आएगा, डेबिट फोरफिटेड तब जब लॉस में बेचते हैं, दस का शेयर नौ में बेच दिया, आठ में बेच दिया, तब डेबिट फोरफिटेड। यहाँ तो फायदे में बेच रहे हो, सोलह हजार का माल फोर्टी थ्री थाउजेंड में बेच रहे हो, तो जितना भी एक्स्ट्रा में बेच रहे हो that will be your security Premium. I hope यहाँ तक क्लियर। तो सर अब इसमें वो कैपिटल रिजर्व कैसे निकालेंगे? देखिए share forfeited to capital reserve formula क्या बताया था सर? आपने कहा था credit forfeited minus debit forfeited, बिल्कुल अच्छा याद है आपको। क्रेडिट फोरफिटेड कितना है यहाँ पर सर? सत्रह दो सौ, लेकिन आपको ध्यान रखना है ये बत्तीस सौ शेयर का क्रेडिट फोरफिटेड है, इतने शेयर फोरफिट किए थे राइट? हाँ सर। रीइशू कितने करे हैं सर? रीइशू आधे करे हैं सर, तो बत्तीस सौ का आधा सोलह सौ रीइशू करे हैं, हाँ। ये क्रेडिट फोरफिटेड सत्रह दो सौ है, हाँ। कितने शेयर्स का? बत्तीस सौ। रीइशू कितने करे? आधे, तो बेटा क्रेडिट फोरफिटेड भी इसका आधा ले लो भाई, सत्रह दो सौ बत्तीस सौ शेयर का क्रेडिट फोरफिटेड, आपने आधे शेयर इशू करे तो आधे के हिसाब से चलो, तो ये क्रेडिट फोरफिटेड इसका आधा कर लिया, कितना आ गया? एटी सिक्स हंड्रेड। मैंने तुम्हें फॉर्मूला क्या बताया था? Credit forfeited minus sir debit forfeited. तो आप बताइए यहाँ पे कोई डेबिट फोरफिटेड है? नहीं, जीरो ले लो उसको। So eighty six hundred minus zero, your answer share forfeited to capital reserve is eighty six hundred. So बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, इसको अच्छे से देखें ध्यान से, और कोई भी डाउट है तो हमें बताएं।